Hello friends, welcome back my YouTube channel. अगर आप सबके भी पास Aparajita के plant हैं और उनमें फूल नहीं आ रहे हैं तो इस समय क्या ऐसा खाद डालें कि इसमें ढेरों सारे फूल आएँ और plant की ग्रोथ भी काफ़ी हेल्दी हो जाए और ढेरों सारे कलियाँ आएँ। तो आज मैं आप सबसे वही शेयर करूँगी फ्रेंड्स कि कैसे हम इसको Ghana बना सकते हैं और कैसे इसकी ग्रोथ को हम बढ़ा सकते हैं, ऐसा कौन सा खाद डालें और फ्री का कौन सा खाद डालें कि हमारे plant की ग्रोथ भी काफ़ी तेज़ी से हो और plant भी घना हो जाए हमारा और ढेरों सारे फूल और ढेरों सारी कलियाँ भी आए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक मेरा इसमें ये plant लगा हुआ है, ये टिन का प्लांटर है। तो मैंने इसमें सीड कुछ डाल दिए थे, जून के मंथ में ही मैंने डाल दिए थे, तो उसमें ये अपने आप ही ये ग्रो हो गया है। तो इसमें मेरा पिंक टिकोमा का plant लगा हुआ था, तो वो समर में सूख गया था, तो उसी पर मैं इसके वाइन को चढ़ा रही हूँ। और एक इसमें ग्रो बैग में लगा हुआ है, तो ये मेरा विंटर में ही लगा हुआ था, तभी का ये plant है, तो थोड़ा समर में ख़राब सा हो गया था, तो बारिश शुरू होते ही इनमें फिर से न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो इसे आप दो तरह से प्रोपोगेट कर सकते हैं, दो मेथड से होता है। एक तो इसे आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और दूसरा इसे सीड से आप बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं। और सीड से जो होता है तो बहुत जल्दी आपके plant तैयार हो जाते हैं और कटिंग से थोड़ा लेट से तैयार होते हैं आपके पौधे, क्योंकि उनमें जड़ें बनने में थोड़ा टाइम लगता है, तो इसलिए पौधे थोड़ा लेट से तैयार होते हैं। लेकिन सीड से इस समय आप इसे बहुत ढेरों सारे plant तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे नर्सरी से भी इसके पौधे ला सकते हैं या सीड ऑनलाइन भी ले सकते हैं, तो उससे भी ग्रो कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा होता है। तो इसे ये जब फूल इसमें सूख जाते हैं तो ऐसी मटर की तरह फलियां लगती हैं, तो ये दो महीने में सूख जाते हैं, बिल्कुल तैयार हो जाते हैं, पूरी तरह से मैच्योर हो जाते हैं दो मंथ में सूखने के बाद। तब इसे आप तोड़ करके हार्वेस्ट करके इसको आप किसी भी प्लांटर्स में लगा सकते हैं, या तो आप ज़मीन में भी इसे लगा सकते हैं, कहीं भी इसको ऐसे सीड से बस मिट्टी में, कोई भी मिट्टी में आप डाल सकते हैं, तो बहुत इजीली ये आपके सीड ग्रो हो जाएंगे। इस समय बारिश के मौसम में तो इनका ग्रोइंग पीरियड होता है, बारिश के मौसम में बहुत इजीली ये सीड से ग्रो हो जाते हैं। तो ऐसे ब्लैक ब्लैक इसके सीड होते हैं, चपटे चपटे। तो इसे कुछ नहीं करना होता है, बस आप किसी भी गमले में इसको ऐसे डाल देंगे या तो थोड़ा सा मिट्टी उसके ऊपर डाल देंगे तो बहुत ईजिली ये ग्रो हो जाएगा आपका। तो इसे सीड से आप इस समय अभी ग्रो कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है ये पौधा तो। नर्सरी से भी इसके सीड आपको मिल जाएंगे या plant मिल जाएंगे। तो इसे घना बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आप अगर इसे घना बनाना चाहते हैं तो इस plant की आपको पिंचिंग करनी होगी। तो ये यहाँ से मैंने इसको पिंच कर दिया था तो बगल बगल साइड से न्यू न्यू सूट्स इसमें से निकलते रहते हैं। तो इसे आप अगर ट्रेल नहीं करना चाहते हैं, किसी चीज़ का सपोर्ट नहीं देना चाहते हैं, इसको गमले में ट्री का लुक देना चाहते हैं, बोनसाई बनाना चाहते हैं, तो घना बनाना चाहते हैं, तो इसे आप इसकी जो ऊपर की टिप होती है तो उसको आप हल्का सा कट कर दीजिए, प्रून कर दीजिए। तो साइड साइड से नए नए ब्रांच सब टहनियाँ निकल कर के आती हैं, तो आपका पौधा बहुत जल्दी घना हो जाएगा इससे। अगर आपके पौधे में फूल भी नहीं आ रहे हैं तो ऐसे आप करेंगे, इसको प्रून कर देंगे तो आपके पौधे में नई नई शाखाएं आएंगी, तो उसमें से ही आपके पौधे में फूल खिलना शुरू हो जाएगा। तो ऐसा करेंगे तो आपके पौधे में बहुत जल्दी फूल आएंगे अगर इसको ट्रिम कर देंगे तो। तो इसे आप सपोर्ट भी दे सकते हैं। अगर इसे आप वाइन की तरह लगाना चाहते हैं तो इसे आप ट्रेल ज़रूर करिए, इसको ट्रेलिंग की ज़रूर दें, इसको सपोर्ट किसी चीज़ का ज़रूर दीजिए। इसको आप, आप गेट पर भी चढ़ा सकते हैं। इसमें आपको कई कलर्स के मिल जाएंगे, pink, white, blue, single petal में भी आते हैं और मल्टीपल पेटल में भी आते हैं। तो आप कोई भी ले सकते हैं। तो आप इसे किसी चीज़ का सपोर्ट ज़रूर दे करके, अगर आपको पसंद है चढ़ा करके वाइन के रूप में लगाना तो इसे सपोर्ट दे करके आप लगा सकते हैं। और बहुत ही शुभ ये पौधा होता है। ये शंकर भगवान को, लक्ष्मी माँ को इसके फूल बहुत ही प्रिय होते हैं। तो इस plant को आप ज़रूर अपने घर में लगाइए, अपने Garden में लगाइए। तो भगवान शिव को इस समय सावन के महीने में इसके फूल को ज़रूर चढ़ाना चाहिए। इसके फूल बहुत ही शुभ माने जाते हैं। तो इसे इसीलिए शंख पुष्पी कहा जाता है। इस ये शंख की तरह इसके फूल होते हैं। सिंगल पेटल में जो आते हैं तो वो बिल्कुल शंख की तरह ही होते हैं, तो इसे इसलिए शंख पुष्पी भी कहते हैं। तो इस पौधे को आप ज़रूर लगाइए फ्रेंड्स। तो इसके लिए हम लिए मैंने fertilizer बनाया है फ्रेंड्स। तो ये देखिए, ये है मेरे कुछ फ्री के ही fertilizer हैं, ये प्याज के छिलके हैं और लौकी के छिलके हैं, केले के छिलके हैं, इसी में आलू के छिलके हैं, लहसुन के छिलके हैं, सभी चीज़ का मैं लिक्विड fertilizer बनाने जा रही हूँ। और इसमें मैं एक और चीज़ डालने वाली हूँ और कुछ नीम की पत्तियों को मैंने सुखा करके उसे भी मैंने इसमें डाल लिया है ताकि हमारे plant में कोई फंगस ना लग सके उसकी जड़ों में। तो इस समय आप नीम खली का भी उपयोग कर सकते हैं या तो नीम की पत्तियों का भी उपयोग कर सकते हैं। तो फंगस से बचाने के लिए अपने पौधे को ज़रूर नीम की पत्तियों का fertilizer बना करके डालिए या तो सूखे पत्तों को आप छाया में सुखा करके इसको तब लिक्विड बना करके आप अपने पौधे में डाल सकते हैं। तो इसको मैं 24 घंटे के लिए या एक दिन के लिए मैं इसको भिगो करके रख दूँगी। तो उसमें मैं थोड़ी सी डीएपी डाल रही हूँ। डीएपी से हमारे plant की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है और फूल भी आने में इसको मदद मिलती है, तो plant की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होती है। तो आप डीएपी ज़रूर पंद्रह दिन में, बीस दिन में अपने पौधे में ज़रूर डालिए। तो इसे अगर आप पंद्रह दिन में, बीस दिन में फर्टिलाइज़ करते रहेंगे तो आपके plant में कभी फूलों की कमी नहीं होगी और plant की ग्रोथ भी काफ़ी तेज़ी से होगी। तो इसको मैं मिक्स करके रात भर के लिए छोड़ दूँगी ढक करके और फिर उसके बाद दूसरे दिन मैं इसको पानी में मिला के मैं डालूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, दूसरे दिन ये बन करके मेरा fertilizer हो गया है रेडी। तो इसे मैं अपने plant में आज यही डालने वाली हूँ इस fertilizer को। तो इसे आप सुबह के वक्त डालिए या तो शाम के वक्त डालिए। इसको मैंने छान करके ले लिया है और मैंने हाफ मग पानी लिया है, तो उसमें मैं थोड़ा सा ही हाफ कप ही इसमें मैं पानी डालूँगी, आधा ही, एक गिलास के करीब मैं पानी डाली हूँ थोड़ा सा। और ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है इसका, नहीं तो ये plant को ख़राब भी कर सकते हैं। तो इसे फुल सनलाइट में ही plant को रखिए फ्रेंड्स, तभी आपके plant में फूल आएंगे। प्रॉपर सनलाइट ज़रूर दीजिए इसको, अगर छाया में रहेंगे तो आपके पौधे में फूल नहीं खिलेंगे। इस बात का आप सब ज़रूर ध्यान दीजिए। इसे फुल सनलाइट में ही रखिए और पानी इसे रोज़ाना डालिए, क्योंकि इस समय धूप बहुत तेज़ी से हो रही है। अगर बारिश हो रही है तो इसमें आप ये लिक्विड fertilizer बिल्कुल भी ना डालिए और सूखा ही सॉलिड fertilizer डालिए अपने पौधे में। और लिक्विड डालने की अगर आप डालेंगे तो आपके plant को ये न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा और मिट्टी गीली रहती है तो लिक्विड fertilizer कोई वर्क नहीं करता है पौधे में। तो सबसे पहले मैं लिक्विड fertilizer डालने से पहले ये फ्रेंड्स खाद डालेंगे पहले हम, क्योंकि अगर खाद डालेंगे तो हमारे plant की ग्रोथ और अच्छी होगी और फूल नहीं आ रहे हैं तो फूल भी आएगी। तो आपके पास कोई भी कंपोस्ट हो, गोबर की खाद हो या वर्मी कंपोस्ट हो तो उसे आप ले सकते हैं, अपने पौधे में डाल दीजिए। इससे हमारे plant की ग्रोथ काफ़ी ज़बरदस्त होती है। तो इसे आप गोबर की खाद महीने में या पंद्रह बीस दिन में एक बार ज़रूर डालिए, इससे plant की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। तो एक एक मुट्ठी में दोनों plant में डाल रही हूँ। तो ज़्यादा नहीं डालना है, बस थोड़ा थोड़ा ही डालना है पौधे में आपके। और इसे फुल सनलाइट में ज़रूर रखिए फ्रेंड्स, फुल सनलाइट में रखेंगे तो आपके plant की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। और पानी आप इसे रेगुलरिटी चेक करके ही दीजिए, अगर बारिश हो रही तो बारिश में इसको पानी बिल्कुल भी ना दीजिए। और मिट्टी बिल्कुल वेल ड्रेन ही बनाइए, सैंडी सॉइल बनाइए और इस fertilizer को उसमें फिर आप डाल दीजिए। तो सुबह डालना है या शाम को डालना है, अगर बारिश हो रही है तो इसे नहीं डालना है, नहीं तो plant में कोई इसको इफ़ेक्ट नहीं होगा, plant को कोई न्यूट्रिशन नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए आप ज़रूर ये इस बात का ध्यान दीजिए। इस लिक्विड fertilizer को आप बारिश के समय बिल्कुल भी ना डालिए, जब बारिश नहीं हो रही है तब इसमें आप डाल सकते हैं। तो इसे आप बना करके ज़रूर डालिए फ्रेंड्स, ये फ्री का है fertilizer. और खाद ज़रूर डालते रहिए और फुल सनलाइट में रखिए और इसे पिंच ज़रूर करते रहिए। पिंच करेंगे तो आपका पौधा घना होगा, फूल नहीं आ रहे तो फूल भी आने लगेंगे। और सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। तो इसे आप इसमें अगर ये खाद डालेंगे तो ढेरों सारी भर भर के कलियां आएंगी, फूल आएंगे। और इसे आप बोनसाई भी बना सकते हैं, इसकी टोपियारी भी बना सकते हैं। टोपियारी तो इसकी बहुत खूबसूरत लगती है और बोनसाई भी अच्छी लगती है इसकी देखने में। तो इसे आप हर लुक में इसे लगा सकते हैं और गेट पर भी इसको सजाने के लिए लगा सकते हैं। तो कुछ दिन पहले ही मैंने इसके सीड को फिर से ग्रो किया है, तो पाँच छः दिन में ही इसमें जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाती है। तो इसमें दो plant मेरे और रेडी हो रहे हैं। तो इसी में मेरा ग्लाडिया का सारे पौधे निकल रहे हैं सीड से ही, और एक गोम्फ्रेना है। तो इसे आप इस समय सीड से बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं। अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करिए, और न्यू है तो please subscribe my channel और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंच सके। तो प्लीज़ फ्रेंड्स एक लाइक कर दिया करिए हमें और, और सपोर्ट भी कर दीजिए। तो इस समय आप Aparajita के ढेरों सारे पौधे फ्री में ही सीड से तैयार कर सकते हैं। तो फिर चलते हैं फ्रेंड्स, ओके बाय।